अखिल भारतिय मजदूर संग की केंड्रिय स्मीती के अहावान पर चमबा में भारतिय मजदूर संग की जिला इकाई द्वारा नई पेंचन प्रनाली के खिलाफ एस्टियम चमबा को ग्यापन सौंपा गया संग के सदस्यों ने कहा कि उनकी कई मांगों पर अब तक गौर नहीं किया गया है जिसके विरोध में संग द्वारा दिल्ली के जंतर मंतर में धर्ना प्रदर्शन किया जा रहा है वहीं जिलास्तर पर भी ग्यापन सौंप कर विरोध जाहिर किया जा रहा है शुक्रवार को चंबा में अखिल भारतिय मजदूर संग की जिला इकाई ने पुरानी पेंशन को शुडू करने अनुबंध और निश्चित अवधी रोजगार योजना को निरस्त करने आयकर की सीमा 5 लाख को बढ़ा कर आठ लाख करने और इस बारे में जानकारी देते हुए हिमाचर प्रदेश भारतिय मजदूर संग के वरिष्ट उपाध्यक्ष खेंको राम ने बताया कि मजदूर संग द्वारा अपनी मांगों को लेकर दिल्ली जंतर मंतर में धरना प्रदर्शं किया जा रहा है उन्होंने कहा कि इसी कड़ी में चमबा में भी मजदूर संग द्वारा इन मांगों पर विरोध जाहिर करते हुए एस्टियम चमबा को ग्यापन पत्र सौपा गया प्रदर्शन किये जाएंगे और आज के दिन ही दिल्ली में जंतर मंतर पर विशाल दर्ना होगा तो इसी उपलक्ष में भारतियम दूर संग जिला चमबा की और से हमने एस्टियम महोदे के मादिन से माननी परधान मंतरी भारत सरकार नई दिल्ली को ग्यापन दिया है इसमें हमारी मुक्षी मांगे हैं सबसे पहली मांग है कि जो पैंसन दो जार तीन से जो परानी पैंसन सी को बंद कर दी गई है और उसकी एनपीएस चलो की है तो सबसे पहले हमारी यहीं डिमार्ड है कि पूरे देश में जो परानी पैंसन को बाहल किये जाए और एनपीएस की हुए सगी में इसको तरहनत बंद किये जाए तुँछे साथ ही हमारे जो आइशा करता है इनका जो मांदे है यह इनकी भी मांग है कि इनको सरकारी कर्मचारी गोश्चत किया जाए त्योंकि यह 24 गंतों काम करते हैं सिटी चैनल के लिए चंबा से पुनीत मलहोत्रा की रिपोर्ट